बिल्कुल फ्री में सब्सक्राइब करें bv ka TV. एक ऐसा अभिनेता जो बनना चाहता था कैमरामैन, एक ऐसा कलाकार जिसके नाम दर्ज है वर्ल्ड रिकॉर्ड। वो थे ऐसे एक्टर जो डाल देते थे हर कैरेक्टर में जान। डायलॉग डिलीवरी की उनकी अलग ही थी शान। नारद से लेकर विलन तक के सफर में उन्होंने जीता सभी का मन। He is none other than सबके प्यारे Jeevan.
क्या भाई, घर में को है क्या?
पूछो क्यों? ओह, भगवान कसम बड़ी जहरी मालूम होती है।
हमारे सब वार बेकार जाएंगे।
क्यों विस्की में टेस्ट क्यों नहीं आ रहा है? हम इसमें आइस डालना भूल गया था।
ना वो यहाँ आएगा, ना शांति देवी यहाँ से जा सकेंगे। अरे इन्हें बस में करने के लिए अंग्रेजी में मंत्र पढ़ा जाता है। बस जहाँ कहा I love you परी, बस समझ ले वहीं दाल गली।
हाँ, तू चुप बैठ, चुप बैठ, सुन बे अंधे।
हुजूर, मैं ये पूछना चाहता हूँ, क्या एक आदमी का खून दो मर्तबा किया जा सकता है?
कौन हो तुम?
<laughs> मेरा नाम तरुण व्यास है। नमस्कार, bv ka TV में बहुत बहुत स्वागत। बहुत रिसर्च बायोग्राफी हम आप तक पहुंचाते हैं और आपको पसंद आती है, इसके लिए आपको बहुत बहुत प्यार हमारी तरफ से, बहुत बहुत नमस्कार, शुक्रिया, करम, मेहरबानी करें। और अगर आप छोटे छोटे प्यारे प्यारे किस्से, इंटरेस्टिंग किस्से फिल्मों के सुनना चाहते हैं, एक्टर्स के सुनना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, तो एक चैनल हमने नया चालू किया है, bv ka TV फिल्मी झरोखा, जो बहुत पसंद किया जा रहा है। आप वहां जाकर उसे भी देख सकते हैं, ऊपर लिंक है, वहां पर आप सब्सक्राइब करें ज़रूर से और प्यार दें। आज जिनकी जीवनी, उनका नाम खुद ही Jeevan है। जो Jeevan ऐसे अभिनेता जिन्होंने हर किरदार को जीवंत कर दिया। ये सीधे बॉम्बे पहुंचे थे एक शौक के चक्कर में। वो शौक एक्टिंग नहीं था, वो क्या था सब पता चलेगा।
अरे खाओगे धतूरा, मजा आएगा पूरा पूरा।
Jeevan का जन्म हुआ था 24 अक्टूबर सन 1915 को। जगह थी श्रीनगर। Jeevan एक कश्मीरी पंडित थे। इनका असली नाम था ओमकार नाथ धर और इनकी मां का नाम था चंपाधर और पिता दुर्गा प्रसाद धर। इनके पिताजी कश्मीर के महाराजा अमर सिंह के राज में वजीर वजारत हुआ करते थे और इस ओहदे के साथ साथ उनका एक और ओहदा था, वो था गिलगित के गवर्नर। तो ऐसे धनी और नामी परिवार में जन्म हुआ था Jeevan का।
पूछना चाहता हूँ कि ये सारा जंगल, मेरा मतलब है जितने पेड़ दिखाई दे रहे हैं सब हमारे हैं क्या?
छोटे बाबू, ये तो 16.25 आने आपके हैं ही।
अच्छा चलो।
Jeevan कुल 24 भाई बहन थे अपने परिवार में, 23 भाई और उन पर सिर्फ एक बहन। किसी बात की कोई कमी नहीं थी, फिर भी Jeevan का बचपन आम बच्चों की तरह नहीं हो पाया। शुरुआत तो Jeevan के जन्म से ही हो गई। इनका जैसे ही जन्म हुआ इनकी मां का देहांत हो गया था और जब Jeevan 3 साल के हुए तो किस्मत से इनके पिता का भी साया इनके सर से उठ गया। अब Jeevan की अगर स्कूली शिक्षा की बात करें तो जम्मू कश्मीर में ही इनकी पढ़ाई हुई और वहीं कॉलेज में दाखिला भी लिया। और कॉलेज में पढ़ाई करते करते इनके पढ़ने में आने लगे नाटक भी। शेक्सपियर के बहुत से नाटकों को पढ़ा Jeevan ने और साथ ही आगा हशर काश्मीरी और पंडित नारायण प्रसाद बेताब के कई नाटकों में इन्होंने स्टेज पर अभिनय भी किया, यानी एक्टिंग भी कर डाली। पर इन्हें एक्टिंग से कोई सरोकार नहीं था, कोई प्यार नहीं था। इनका प्यार तो कुछ और ही था। Jeevan को बचपन से ही एक चीज बड़ी आकर्षित करती थी, जिस चीज को बहुत प्यार करते थे, जिस चीज की तरफ ये खींचे चले जाते थे, वो था कैमरा। कॉलेज की छुट्टियां पड़ी तो बंबई देखने का मन बना लिया और सोचा कि 2 महीने की छुट्टियां हैं, क्यों ना फोटोग्राफी सीख ली जाए। सेकेंड ईयर में थे और सोच रहे थे कि ग्रेजुएशन होने के बाद कश्मीर में एक स्टूडियो खोल लूंगा, कमाई का साधन हो जाएगा। अब ऐसा ही सोचकर ये सीधे निकल पड़े बंबई के सफर पर। जेब में थे 26 रुपए। रहने खाने की कोई दिक्कत नहीं थी क्योंकि बड़े भाई बंबई में ही रहा करते थे
काम के लिए तो मैं भी शहर छोड़कर यहाँ आ गया हूँ।
और इनके बड़े भाई के जिगरी दोस्त हुआ करते थे मशहूर गीतकार दीनानाथ मधोक साहब, यानी DN Madhok. उनसे इनके भाई ने कह दिया कि मेरा भाई फोटोग्राफी सीखना चाहता है, किसी फिल्मी कंपनी से तजुर्बा हासिल हो जाए तो इसके लिए अच्छा रहेगा। तब मधोक साहब ने किसी को कहकर Jeevan को एक फिल्म कंपनी में कैमरे के गुर सीखने के लिए लगवा दिया। और जब पहली बार फिल्म कंपनी के स्टूडियो में पहुंचे तो वहां की चकाचौंध देखकर, नए नए लोगों को देखकर, उनकी भाषा को सुनकर Jeevan बड़े घबरा से गए। और फिर उस वक्त उन्हें महसूस हो गया कि 2 महीने का वक्त इस चीज़ को सीखने के लिए बहुत कम है, मैं शायद ही कैमरा सीख पाऊंगा। लेकिन कमाल बात यह भी रही कि 1.5 महीने का वक्त निकल गया, फोटोग्राफी सीखना तो दूर, इनको कैमरे को हाथ लगाने का मौका भी नहीं मिला, क्योंकि इसके पीछे भगवान की इच्छा थी। उन्होंने कुछ और ही सोच रखा था। छुट्टियां खत्म होने में अब सिर्फ 13 दिन बचे थे और इन्हें फिल्म कंपनी में एक छोटा सा काम दिया गया जो कि बहुत ही नॉर्मल काम था। काम था प्लाईवुड के 2 रिफ्लेक्टर्स पर सिल्वर पेपर चिपकाना और उनको सुखाने के लिए रखना। वैसे ये काम स्पॉट बॉयज का होता है, लेकिन Jeevan ने सोचा शायद यही रास्ता है कैमरामैन बनने का, तो काम को जल्दी से करके दिखा दिया जाए। इसीलिए छाया की जगह इन्होंने रिफ्लेक्टर्स को ले जाकर कंपाउंड में धूप में सुखा दिया। Jeevan को यह नहीं पता था कि इन्हें धूप में नहीं छाया में रखा जाता है। Jeevan कंपाउंड में उन रिफ्लेक्टर्स के पास खड़े हो गए और सूखने का इंतजार करने लगे, लेकिन सिल्वर पेपर की चकाचौंध ऐसी हुई कि उससे बचने के लिए इन्होंने आम के पेड़ का सहारा लिया, लेकिन वहां क्या देखा, वहां पर फिल्म के लिए नए कलाकारों की भर्ती चल रही थी। एक सीन की रिहर्सल चल रही थी और एक्टर्स फाइनल हो रहे थे। तभी सबने अपने अपने डायलॉग बोलना शुरू किया और सिलेक्शन चल रहा था। Jeevan भी टाइम पास के लिए उनके पास जाकर खड़े हो गए और अपना वक्त बिताने लगे। वहां सब बारी बारी अपना डायलॉग बोल रहे थे, लेकिन जैसे ही डायरेक्टर मोहन सिन्हा को पता चला कि रमेश का जो किरदार निभाने वाला, डायलॉग बोलने वाला लड़का आया ही नहीं है, तब डायरेक्टर मोहन सिन्हा की नजर सीधी पड़ी Jeevan पर और उन्होंने कह दिया, बरखुरदार तुम भी कुछ बोल दो। किस्मत की राइफल Jeevan को बुलाए टारगेट कर रही थी, लेकिन Jeevan ने कह दिया, साहब मेरा तो एक्टिंग से कोई सरोकार नहीं, मैं तो टेक्निकल साइड का आदमी हूं, कैमरा मैन ही सीखने आया हूं। लेकिन डायरेक्टर मोहन सिन्हा ने इन्हें जिद कर कर कहा कि आप डायलॉग बोलिए, मैं सुनना चाहता हूं।
जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो भाई, जल्दी करो, कितना देर कहाँ गए थे तुम लोग इधर? चलो चलो चलो।
तो बस क्या था, एक्टिंग तो इन्होंने कॉलेज टाइम में की ही थी। सबका दिल बहलाने के लिए Jeevan ने पंडित नारायण प्रसाद बेताब की महाभारत का एक जो डायलॉग था वो बोल दिया। वो डायलॉग दुर्योधन का था।
<laughs> बहुत कुछ कर लिया आराम मखमल के गदेलों में, सुलाऊंगा तुम्हें अब पत्थरों में और ढेलों में। सरे दरबार खिदमत में हर एक बांधे कमर होगा, किसी के हाथ में बल्लम कोई करता चमर होगा।
इसी दौरान हुआ ये कि इनकी दाईं आंख पर रिफ्लेक्टर की रोशनी सीधी पड़ रही थी और ये डायलॉग बोलते चले जा रहे थे और वो सीधी आंख छोटी होती जा रही थी क्योंकि आंखों से पानी बहने लगा था।
अरे बेनवा उठ, अपने शहीद अदा को देख, ओ बादशाह हुस्न भला हो गदा को देख। मेरी तमाम ख्वाहिशें दुनिया को छोड़कर अब सामने खड़ी हैं तेरे हाथ जोड़कर।
बस क्या था, लोगों को लगा कि ये एक्टिंग में इस कदर डूब चुके हैं कि कमाल कर रहे हैं। और जब डायलॉग पूरा हुआ तो तालियां बजने लगी। डायरेक्टर मोहन सिन्हा ने कहा, वाह वाह वाह, तुम तो बॉर्न आर्टिस्ट हो यार, फिल्म में एक्टिंग करो, मैं तुम्हारी लाइफ बना दूंगा। तुम कैमरे के पीछे रहने के लिए नहीं बने हो, तुम्हें तो कैमरे के आगे होना है। और यही था किस्मत का टर्निंग पॉइंट कि जो आए थे कॉलेज की 2 महीने की छुट्टी में कैमरा मैन ही सीखने, वो बना दिए गए एक एक्टर। फिल्म का नाम था फैशनेबल इंडिया और ये फिल्म 1936 में रिलीज हुई थी और उस साल की एक बेहतरीन फिल्म साबित हुई। इसके बाद तो Jeevan ने कभी कैमरे के बारे में भी नहीं सोचा और ना ही आगे किसी और चीज के बारे में, बस फिल्में ही उनका लक्ष्य बन गई।
Jeevan को फिल्में फिर मिलती चली गईं और इनके करियर में ऊंचाइयों का ग्राफ बढ़ता चला गया। अब खास बात यहाँ यह भी है कि Jeevan ने अपने फिल्मी करियर में कई तरह के रोल तो किए और वहीं एक रोल तो ऐसा किया जो इन्हें दिला गया वर्ल्ड रिकॉर्ड। जी हाँ, Jeevan ने अपने जीवन में एक किरदार ऐसा निभाया जो कि एक नहीं दो नहीं तकरीबन 60 बार निभाया। वो किरदार था माइथोलॉजिकल फिल्म्स में नारद का।
हाँ माता जी, समय जा नहीं रहा है, समय आ रहा है। नारायण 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 नारायण।
जब Jeevan नारद का रोल करते थे तो Jeevan कभी भी नॉनवेज नहीं खाते थे और शराब से भी दूर रहते थे। ये थी उनकी शिद्दत एक्टिंग के प्रति और एक फीलिंग के प्रति कि नारद भगवान का किरदार निभाते समय अगर मन और तन शुद्ध नहीं होगा तो वो रोल सही से मैं नहीं कर पाऊंगा। और कई बार तो हंसते हंसते Jeevan ये भी कहते हैं कि शायद गाहे बगाहे अगर मैंने कोई भी पाप किए होंगे तो वो भी धुल जाएंगे, क्योंकि नारद की शूटिंग करते वक्त मैंने इतनी बार नारायण नारायण कहा है कि ऊपर वाला भी मेरे सारे पाप माफ कर देगा।
मैं शंकर नहीं और ब्रह्मदेव भी नहीं जो कामदेव के चक्कर में आ जाऊं। मैं नारद हूं, काम विजयता नारद, समझी? काम विजेता नारद। तंबूरे को तलवार से कम मत समझिए।
अच्छा।
हाँ पिताजी, इधर की उधर तो सभी लगाते हैं। नारायण नारायण।
ये थी Jeevan के जीवन की सादगी कि वो जैसा रोल के लिए सोचते थे वैसा ही हर किसी इंसान के लिए भी सोचते थे। Jeevan बखूबी जानते थे कि उनका चेहरा और पर्सनैलिटी कभी भी हीरो जैसी तो नहीं लगती है, इसीलिए धीरे धीरे उन्होंने विलन के किरदार भी लेना शुरू कर दिए। तो दर्शकों ने जो Jeevan का वो रूप देखा तो लोगों ने और भी प्यार दिया और कहा वास्तव में सिल्वर स्क्रीन पर एक नया विलन आया है।
आप शादी कर रहे हैं या तमाशा? सोच लीजिए 5 मिनट, वरना बारात वापस भी लौट सकती है। बेवकूफ बुढ़े, तूने अपने पैरों पर अपने आप कुल्हाड़ी मार ली है। हम सोच रहे थे ये काठ का उल्लू चुपचाप पिंजरे में बंद पड़ा रहेगा, लेकिन तूने चिल्ला चिल्ला कर अपनी मौत को बुला लिया।
Jeevan ने 1946 से लेकर 1978 तक देवानंद और मनमोहन देसाई की फिल्मों में खूब खलनायकी का रोल निभाया और ऐसा निभाया कि लोग डरे भी और लोग चिढ़े भी। 1960, 70 और 80 के दशक के एक पॉपुलर विलन बने Jeevan, जिन्होंने कई सुपरहिट फिल्में, यादगार फिल्में दी। कोहिनूर, शरीफ बदमाश, अफसाना, स्टेशन मास्टर, Amar Akbar Anthony, Dharmveer, Nagin, Shabnam, Heer Ranjha, Johnny Mera Naam, Kanoon, Suraksha, Lawaaris, Naya Daur, Suhag, Naseeb, Geraftaar, ऐसी ही यादगार फिल्में Jeevan की रही। खास बात यह रही कि विलन्स के अगर नामों में k n singh हो Madan Puri हो, Pran हो, प्रेम चोपड़ा हो या कोई भी हो, जैसे जैसे खलनायक सामने आते गए उनके साथ ये भी नजर आते गए। जब जब आए तब तब इन्होंने अपना लोहा मनवाया और बड़े बड़े खलनायकों के सामने अपनी खलनायकी इन्होंने बखूबी प्रस्तुत की और Jeevan की लोकप्रियता कभी कम नहीं हो पाई।
देखो भाई, मैं लोगों से ज्यादा बहस नहीं किया करता।
विलन और कॉमेडियन के जोड़ को बेजोड़ जोड़ कहा जाता है और ऐसा जोड़, ऐसी शुरुआत करने वाले थे Jeevan, जिन्होंने मेला फिल्म से ऐसा बेजोड़ मेल शुरू किया।
रेस्ट करने के लिए कोई चारपाई वारपाई नहीं है क्या? रेस्ट, आराम। ओह गॉड सेव the king. आज पहलवान फिर गर्म मालूम होता है।
हाँ। अरे यहाँ कहाँ मर रहे हो?
अरे तो कहाँ मरूं?
इससे पहले विलन अलग होते थे, कॉमेडियन अलग, लेकिन इन दोनों को एक साथ लेकर आना, एक ही आदमी ऐसा रोल करे, ये करना बड़ा मुश्किल था। लेकिन इस मुश्किल काम को आसान बना दिया Jeevan ने और उसके बाद कई ऐसे विलन आए जो कॉमेडियन भी बने और विलन भी।
कीटी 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 कूटू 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 पीटी पीटी पीटी।
गुलशन परस्त हूँ, मुझे गुल ही नहीं अजीज, कांटों से भी निबाह किए जा रहा हूं मैं। ऐसा फलसफा रखने वाले Jeevan ने जयराम से लेकर दिलीप कुमार, राजेंद्र कुमार, महमूद और जितेंद्र, न जाने कितने ही कलाकारों के साथ सिल्वर स्क्रीन पर तलवारें लड़ाई और अपने विलन के किरदार निभाते चले गए। और इसी के साथ कई बार ये इन्हीं कलाकारों के बाप भी बने नजर आए और फिल्मी बाप ऐसे बने जो यादगार रहे।
हमारे बेटे के लिए पिस्ते बादाम का दूध लाओ। अरे जाओ जाओ ना।
जी जी।
चाहे कितने ही विलन आए हों, सबके सामने बिल्कुल डटे और खड़े नजर आते थे Jeevan. फिल्मी रिश्तों की बात करें तो ललिता पंवार के साथ इनका एक बहुत जबरदस्त रिश्ता रहा। 1937 में फिल्म आई थी राजकुमारी, जिसमें ये विलन महामंत्री बने नजर आए और उसी फिल्म में थी ललिता पंवार। और 1942 की बात करें तो मामाजी फिल्म में ये मामाजी बने नजर आए ललिता पंवार के। और फिर 1955 में SM Yusuf की जो फिल्म आई थी उसमें ये ललिता पंवार के नालायक बेटे के रोल में नजर आए।
मैं बैठ सकता हूँ?
बैठने की जरूरत नहीं।
फिर 1965 आया तो फूल और पत्थर में ये ललिता पंवार के पति बने नजर आए। और 1967 में आबरू जो फिल्म आई थी उसमें उनके छोटे भाई बने जो कि अफ्रीका से आया है और नाम है दरवाजा लाल।
दरवाजा लाल तुम?
हाँ बहन, मैं।
Jeevan के शौक की बात करें तो उन्हें कुश्ती का शौक भी था, तो वायलिन बजाना भी सीखना चाहते थे और गाना गाना भी सीखना चाहते थे। इसलिए 50 साल के फिल्मी करियर में इन्होंने गंडे बंधवाए और गुरु भी बनाए। इनके गुरु थे अब्दुल रहीम सैंडो, जो इन्हें पहलवानी सिखाना चाहते थे। लच्छू महाराज से इनको डांस सीखने का मन था। उस्ताद लतापत हुसैन से गाना और श्री राम बाबू से वायलिन बजाने का शौक इन्हें पूरा करना था। इन्होंने गुरु तो बनाए, लेकिन ये अच्छे स्टूडेंट नहीं बन पाए और शौक शौक ही रह गया।
खैर, मेरी किस्मत।
अब यहाँ ये भी बात है कि ओमकार नाथ धर तो इनका नाम था, लेकिन Jeevan कैसे पड़ा? तो ये नाम दिया था भारतीय सिनेमा के एक जाने माने नाम ने, जिनका नाम था विजय भट्ट, जो कि अपनी फिल्मों के लिए बहुत जाने गए निर्माता, निर्देशक और स्क्रीन राइटर रहे। उन्हीं विजय भट्ट ने इनका नाम ओमकार से बदलकर Jeevan कर दिया। अब Jeevan की दीवानगी की बात करें तो दर्शकों ने बहुत पसंद किया, लेकिन साथ ही साथ डायरेक्टर्स की भी पहली पसंद बन गए थे Jeevan. फिल्म की बात करते हैं जिसका नाम कानून, जिसमें अशोक कुमार और राजेंद्र कुमार नजर आए। इस फिल्म में Jeevan को लिया गया, पर किरदार बहुत छोटा सा था। कारण ये था कि डायरेक्टर येन केन प्रकरण कैसे भी चाहते थे कि Jeevan इस फिल्म में एक बार तो जरूर नजर आए। खास बात यह भी रही कि कानून फिल्म में अदालत में छोटा सा रोल इन्होंने निभाया, वो एक यादगार रोल बना और लोगों ने उसे बहुत पसंद किया था।
मुझे गौर से देखिए, मैं वही कालिदास हूं जिसे इसी अदालत ने आज से 10 साल पहले इसी गणपत का कातिल मानकर उम्र कैद की सजा दी थी। आज से 10 साल पहले मैंने इसी अदालत के सामने चिल्ला चिल्ला कर कहा था, मैं बेगुनाह हूं, मैं बेखता हूं, मैंने कुछ नहीं किया, लेकिन किसी ने मेरी फरियाद नहीं सुनी। आज मैं छाती ठोक कर कहता हूं कि कातिल मैं हूं, मैंने गणपत का खून किया है और कोई कानून मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। एक गुनाह के
दर्शक पसंद करते हैं तो नापसंद भी करते हैं। बात 1974 की है। उस वक्त राजेश खन्ना की एक फिल्म बहुत चर्चा में थी। फिल्म का नाम था Roti. इसमें Jeevan की एक्टिंग को लोगों ने बहुत सराहा था
हाँ, लेकिन इतवार तो है, मैं छुट्टी कर दूंगा।
और खूब वाहवाही भी हो रही थी।
मैं।
उस दौरान एक पब्लिक शो के लिए बॉम्बे से बाहर गए हुए थे Jeevan. Jeevan अधिकतर तो ट्रेन में ही यात्रा करते थे, क्योंकि उन्हें ट्रेन में ट्रेवल करना बहुत पसंद था। Jeevan के साथ इनकी टीम के कुछ और लोग भी मौजूद थे। जैसे ही ट्रेन स्टेशन पर पहुंची तो शो के जो ऑर्गेनाइजर्स थे उन्होंने इनका बहुत स्वागत किया, बहुत वार्म welcome किया। तभी एक चप्पल आकर Jeevan के मुंह पर लगी। अचानक हुए इस हमले से सब लोग हक्के बक्के रह गए। Jeevan भी हैरान हो गए कि मुझे चप्पल किसने मार दी। तब देखा तो एक महिला दूसरी चप्पल भी फेंकने की तैयारी में थी, बहुत सारी गंदी गंदी गालियां भी दे रही है। ये देखकर वहां पर मौजूद सभी लोग बहुत गुस्से में आ गए। पुलिसकर्मियों ने उस महिला को पकड़ लिया। तब Jeevan उस महिला से बड़ी सादगी से पूछ बैठे, मैं तो आपको जानता भी नहीं हूँ और आपके शहर में इससे पहले कभी आया भी नहीं हूँ, फिर भी आपने मुझे चप्पल क्यों मारी? और ये सवाल सुनते ही वो लेडी और गुस्से में आ गई। उस महिला ने कह दिया कि तुम बहुत बुरे आदमी हो, तुम बहुत से लोगों की हत्याएं करते हो, तुमने कई औरतों की इज्जतें लूटी है और यही नहीं, तुमने कितने सारे बच्चों को अनाथ भी किया है। ये सारी बातें सुनकर सबको समझ में आ गया कि ये महिला फिल्मों में उनके निभाए किरदारों को असली मानकर Jeevan से इतनी नफरत करने लगी है। जब ये Jeevan को समझ में आया तब पुलिस वालों से Jeevan ने कहा कि महिला का नाम और पता ले लीजिए और इन्हें वापस जाने दीजिए। Jeevan का ये रूप देखकर सब लोग दंग रह गए। साथ ही वहां के ऑर्गेनाइजर्स सब लोग इनसे माफी मांगने लगे कि आपने हमारे शहर में कदम रखा और आपके साथ ऐसा हो गया, हम आपसे बहुत माफी मांगते हैं, इसके लिए हम शर्मिंदा हैं। तब Jeevan ने उन्हें भी एक ऐसी बात कही और चुप कर दिया, वो चप्पल मेरे लिए किसी अवार्ड से कम नहीं थी। मुझे तो इन बातों से बहुत खुशी होती है कि उस महिला को मेरे अभिनय में इतनी सच्चाई महसूस हुई और वो मुझे रियल में खराब आदमी समझती है, मतलब मेरी अभिनय की जो यात्रा है वो सफल हुई है। Jeevan जिस शो को करने आए थे वो बड़ा कामयाब रहा। फिर अगले दिन Jeevan ने कहा वो बॉम्बे जाने से पहले उस महिला से मुलाकात जरूर करना चाहेंगे और जैसे ही महिला से मिलने उनके घर पहुंच गए Jeevan, तो वो और गुस्से में आ गई। तब Jeevan ने उनके साथ कुछ वक्त बिताया और सारी बातें समझाई कि फिल्मों में वो सिर्फ एक्टिंग करते हैं, जिसे वो सच मान रही है, समझ रही है, ऐसी कोई हकीकत है ही नहीं। आखिरकार Jeevan उस महिला को समझाने में कामयाब रहे और महिला को समझ में जब आया तो Jeevan से वो माफी मांगने लगी। इतना ही नहीं, Jeevan को उस वक्त ये भी पता चल गया कि महिला गरीब है और बेटी की शादी की तैयारियां भी चल रही है। तब Jeevan ने पिछली रात को जो शो किया था उससे जो भी कमाई हुई वो सारी की सारी उस महिला के हाथ पर रख दी और कहा, तुम्हारे भाई Jeevan की तरफ से एक छोटा सा उपहार है, तुम्हारे ये पैसे कुछ काम आ जाएंगे, मुझे अच्छा लगेगा। ये देखकर महिला फिर जोर जोर से रोने लगी और माफी के साथ बार बार धन्यवाद भी कहने लगी Jeevan को। इस घटना से ये भी पता चलता है कि Jeevan कितने भावुक थे और कितने बड़े दिल वाले। अब इतने बड़े दिल वाले Jeevan के पर्सनल जीवन की बात करें तो इनकी धर्म पत्नी का नाम था किरण और इसीलिए Jeevan ने अपने खुद के घर का नाम भी Jeevan किरण रखा था। Jeevan के दो बेटे और दो बेटियां हैं। बेटों के नाम हैं kiran kumar और भूषण Jeevan और दो बेटियां हैं निक्की और रिक्की Jeevan. kiran kumar को कौन नहीं जानता, बहुत जाने माने अभिनेता रहे। तेजाब में Lotiya pathan हो या फिर अलग अलग फिल्मों में अलग अलग भूमिकाएं, बहुत ही दमदार अभिनय के धनी हैं kiran kumar.
Jeevan के चारों के चारों बच्चे इनसे बहुत प्यार करते थे। Jeevan की कई बातें हैं जो कि अक्सर इनके बच्चे इंटरव्यूज में शेयर करते रहते हैं। बेटे kiran kumar का कहना है कि मेरे पिता इतने महान और अच्छे इंसान थे कि उन्हें हर कोई पसंद करता था। उनकी कही हुई बातों को मैं हमेशा अमल में लाता हूं, चाहे पर्सनल लाइफ हो चाहे मेरी एक्टिंग की लाइफ हो। kiran kumar यहाँ ये भी बताते हैं कि इनके पिता का एक फलसफा था जो ये भी निभाते हैं। इनके पिता हमेशा कहते थे, दो बातों का हमेशा ध्यान रखना। पहली बात ये कि अगर आप बैठे हैं एक चेयर पर और दो व्यक्ति आपके कमरे में आते हैं, जिनमें से एक है कैमरामैन और दूसरा है डायरेक्टर, तो पहले आप कुर्सी उन दोनों के लिए छोड़ दीजिए, क्योंकि यही दो लोग हैं जो फ्लोर पर आपके दोस्त हैं, जो आपके साथ काम करते हैं। और ऐसा kiran kumar ने अपने पिताजी को करते हुए कई बार देखा था। कई यंग डायरेक्टर्स के लिए भी Jeevan अपनी कुर्सी छोड़ दिया करते थे, जबकि Jeevan एक बहुत बड़े एक्टर थे। और दूसरी बात उन्होंने ये सिखाई थी, हीरो चाहे 5 फुट 6 इंच का हो या 5 फुट 2 इंच का, वो फिल्म का हीरो है। और विलन होने के तौर पर हमारी ये जिम्मेदारी हो जाती है कि उस हीरो को फिल्म में हीरो साबित करना, उसे सुपरमैन की तरह दिखाना, खलनायक को ही ऑडियंस पर विश्वास दिलाना होता है कि हीरो इतने सारे गुंडों से लड़ सकता है, पीट सकता है और सबको हरा भी सकता है। और ऐसा विश्वास सिर्फ विलन ही दिलवा सकता है। बच्चों और पिता का प्रेम देखें तो भूषण Jeevan ने अपने पिता के बारे में सबको यह हमेशा बताया कि हमारे पापा Jeevan कभी भी किसी भी भाई बहन को कुछ भी करने से मना नहीं करते थे और ना ही किसी काम को करने के लिए मजबूर किया करते थे। हमेशा बच्चों से ही पूछा करते थे, बेटा तुम्हें क्या करना है, बेटी तुम क्या बनना चाहती हो। एक बार का किस्सा यह है कि भूषण Jeevan जब बोर्डिंग में पढ़ा करते थे तो वो सिगरेट पी रहे थे और ऐसे में Jeevan एकदम से वहां पहुंच गए। पिता को देखकर भूषण Jeevan बहुत घबरा गए थे। ऐसे में Jeevan बड़े प्यार से इनके पास गए और शालीनता से अपने बेटे से कहा, कौन से ब्रांड की सिगरेट पी रहे हो? जब भूषण Jeevan ने ब्रांड का नाम बताया तब Jeevan ने खुद ने अपनी जेब से एक बहुत बड़े ब्रांड का पैकेट निकाला और सिगरेट का पैकेट हाथ में देते हुए बेटे से कहा, आप इसे क्यों नहीं आजमाते? हमेशा जो काम करो अच्छे से अच्छे ब्रांड की चीज यूज किया करो, सबसे अच्छा ब्रांड पियो, सबसे अच्छा खाना खाओ, और अगर आपके पास इन सब चीजों के लिए पैसे नहीं हैं तो पहले अपने आप में काबिलियत लाइए, पैसा कमाइए और फिर आप ये काम करिए। बेटे भूषण Jeevan को ये बात इतनी दिल से लगी कि उन्हें लगा कि वो दुनिया में सबसे खुशनसीब बेटे हैं जिन्हें Jeevan जैसे पिता मिले हैं। वहीं भूषण एक और किस्सा यहाँ बताते हैं, जब स्कूल में वो एक लड़की का हाथ पकड़ते हुए पकड़े गए थे तब प्रिंसिपल ने नाराज होते हुए कहा था, छुट्टियों के बाद तुम्हें यहाँ आने की जरूरत नहीं, हम तुम्हें नहीं पढ़ाएंगे। जब Jeevan को ये बात पता चली तब वो भूषण को लेकर स्कूल पहुंच गए और Jeevan ने फिर बड़ी शालीनता से प्रिंसिपल से कहा, अगर आप मेरे बेटे को किसी लड़के का हाथ पकड़ के घूमते हुए देखते तो वो अजीब होता, पर एक लड़के ने लड़की का हाथ पकड़ा है, ये तो एक नॉर्मल सी बात है और ऐसा होना भी चाहिए, और ये बात मेरे बेटे को स्कूल से निकालने के लिए काफी नहीं है। भूषण जब ये चीजें सुन रहे थे अपने पिता की, तो वो खुद अपने आप को इतना गौरवान्वित महसूस कर रहे थे कि मेरे पिता Jeevan है और वो किसी के सामने अपनी बात कितने अच्छे तरीके से रख देते हैं। Jeevan के छोटे बेटे भूषण Jeevan के साथ 1981 में इन्होंने एक फिल्म भी की थी। फिल्म का नाम था लापरवाह, जिसमें बाप और बेटे दोनों नजर आए थे। लेकिन भूषण Jeevan ज्यादा लंबा जीवन नहीं जी पाए। भूषण Jeevan लीवर की बीमारी से ग्रसित थे और 2 अप्रैल सन 1997 को उनकी मृत्यु हो गई थी। वहीं Jeevan के बड़े बेटे की बात करें, kiran kumar यानी Lotiya pathan तेजाब वाले, तो वो एक जबरदस्त अभिनेता हैं और एक गजब के इंसान हैं। kiran kumar की शादी सुषमा वर्मा से हुई थी। Jeevan के 2 पोते और एक पोती है। पोती का नाम सृष्टि कुमार और पोतों का नाम शौर्य कुमार और विकास कुमार। ये kiran kumar के बच्चे हैं। Jeevan एक बहुत अच्छे अभिनेता के साथ बहुत अच्छे इंसान भी थे। उनके दिल में सबके लिए बहुत जगह थी। Jeevan को शिकार करने का बड़ा शौक था और उस वक्त शिकार बड़ा चलन में भी था। आज ऐसा नहीं है, पर उस वक्त शिकार हुआ करते थे। बहुत से फिल्म कलाकार भी शिकार करने जाते थे। तो एक बार मध्य प्रदेश के खंडवा में किसी एक आदमी के साथ शिकार करने चले गए Jeevan. लेकिन Jeevan का एक उसूल था, वो कभी भी मादा जानवर को यानी फीमेल एनिमल को शिकार नहीं बनाते थे। लेकिन उस दिन गलत हो गया। उनके साथी ने मादा हिरण पर गोली चला दी और वो मादा हिरण उसी वक्त मर गई। लेकिन पेट खुला तो उसके अंदर से उसका भ्रूण बाहर निकल आया था। Jeevan ये सब देखकर बहुत दंग रह गए। उन्हें इतना बुरा लगा कि उन्होंने उसी वक्त ये फैसला कर लिया, मैं जिंदगी में कभी भी शिकार नहीं करूंगा और ना ही किसी के साथ शिकार पर आऊंगा। ऐसे थे Jeevan, जो ठान लिया वो करके दिखाया। Jeevan ने अपने जीवन में बहुत सारी चैरिटी भी की। कई बच्चों को उन्होंने शिक्षा दिलवाई और कई ऐसे सामाजिक कार्य किए जो कि उन्होंने कभी सामने ही नहीं आने दिए। Jeevan ने अपने पेशे को यानी काम को बहुत गंभीरता से लिया और ऐसी ही गंभीर एक्टिंग भी की और अपना पूरा जीवन इसी के लिए समर्पित कर दिया, क्योंकि वो हमेशा इसी बात पर यकीन करते थे कि काम ही पूजा है। भाषाओं की बात करें तो उर्दू, अंग्रेजी और हिंदी भाषाएं जानते थे Jeevan, लेकिन उसके बाद भी उन्होंने पंजाबी, गुजराती और भोजपुरी फिल्मों में भी काम कर कर बता दिया कि भाषा कहीं आड़े नहीं आती। उनकी यादगार फिल्मों में कुछ नाम आते हैं: कानून, तराना, घर की इज्जत, मेला, अनुराधा, 9 2 11। ऐसी फिल्मों की एक लंबी लिस्ट है।
लोगों ने अगर बॉर्न आर्टिस्ट कहकर लपेट ना लिया होता तो मैं इस वक्त शायद कश्मीर में किसी फटीचर किस्म के फोटो स्टूडियो में मक्खियां मार रहा होता या लोग मुझे मार रहे होते, कहते हयो ये कैसी फोटो बनाई, सूरत ही नहीं पहचानी जाती है।
हर किरदार को उन्होंने ऐसा जिया कि हमें वो असली लगता है। और नारद के किरदार के लिए जब उन्होंने नॉनवेज और शराब भी छोड़ दी थी तो ये एक बात बताती है कि वो कितने डूब कर एक्टिंग करते थे और कैरेक्टर के लिए कितना काम करते थे। Jeevan की पसंद की बात करें तो सबसे ज्यादा शौक था उन्हें घूमने का और लंदन उनकी पसंदीदा जगहों में से एक जगह थी। अक्सर अपनी छुट्टियां बिताने के लिए लंदन जाया करते थे Jeevan. 1986 में आई थी फिल्म इंसाफ की मंजिल, जिसका निर्माण किया रामनंदन प्रसाद ने और डायरेक्टर थे ब्रजभूषण। यही वो फिल्म थी जो कि Jeevan के जीवन की आखिरी फिल्म साबित हुई। साल था 1987, तारीख 7 जून। किन्हीं कारणों के चलते Jeevan कोमा में चले गए, अस्पताल में भर्ती करवाया गया। हालांकि इनकी आंखें खुल गई थीं, लेकिन ज्यादा समय तक जी नहीं पाए। 10 जून सन 1987 वो बेदर्द तारीख साबित हुई जब एक महान कलाकार इस दुनिया से अलविदा कह गया।
उजाले अपनी यादों के हमारे साथ रहने दो, न जाने किस गली में जिंदगी की शाम हो जाए।
Jeevan चले गए, लेकिन पीछे छोड़ गए बहुत सारी यादें और एक फिल्मों का कारवां। bv ka TV सलाम करता है Jeevan साहब को और उनके अभिनय को, जिन्होंने हर किरदार को जीवंत कर दिया था। और आपको हमारी बायोग्राफीज अच्छी लगती है, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए कैसा लगता है, क्या फील आता है, क्या आप पुराने ज़माने में पहुंच जाते हैं, कैसी कैसी बातें आप फील करते हैं, सब कुछ कमेंट में ज़रूर लिखिए। और ये भी लिखिए आप किसकी बायोग्राफी देखना चाहते हैं। बहुत सी लिस्ट है, फिर भी आपकी चॉइस हम पूरी करने की कोशिश ज़रूर करेंगे। सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें। और अगली बायोग्राफी हम चलते चलते बता दें किन की आने वाली है। उनकी आने वाली है जिन्हें बहुत पसंद किया जाता है, बहुत डिमांड है, सबने कहा कि इनकी बायोग्राफी चाहिए और रेडियो पर उनके गानों की डिमांड होती है, हर जगह उनकी डिमांड है। He is none other than one and only our own प्यारे ऐसे सिंगर जिनको सुनकर कभी मस्ती का मूड होता है, कभी हम रोमांटिक हो जाते हैं, कभी सैडनेस आ जाती है, और उनकी जब जीवनी को जानेंगे तो हंस हंस कर लोटपोट भी हो जाएंगे। जी हाँ, किशोर दा की बात कर रहा हूँ। किशोर कुमार साहब की जीवनी आने वाली है थोड़े ही दिनों में, वक्त लगेगा, रिसर्च चलेगी, लेकिन आपके लिए बेहतरीन से बेहतरीन बायोग्राफी लाने का हमारा वादा है। बस आप डूबे रहिए बॉलीवुड के प्यार में और यूं ही हमें प्यार देते रहिए। bv ka TV को बहुत जगह आप सेंड करिए, शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें, तभी हमारी मेहनत सब तक पहुंच पाएगी। अगली बार फिर से मुलाकात होगी। डूबे रहिए बॉलीवुड के प्यार में।